हेलो एवरिवान वेलकम टू हसन अली प्रोमोटर्स दू लाइक शेर एंड सब्सक्राइब तू मैं चैनल एंड प्रेस बैल आइकान फ्रेगलोर प्रोपटी अपडेट्स इस वक्त हम मौझूद है फुलबाख चंद्राइन गुट्टा संतोशनागर रोट पर यहां मैं आप सब्सक्राइब करें तो बिल्कुल यहां पर आने के बाद हैं यह लेफ लेना होगा यह लेफ लेन में बिलकुल डेड एंड का मकान है और यह राइट हैट पे आपको सरदार महल हैं मुनसिपल ऑफिस ओल सिटी का काफी फेमस है फुललबाख में तो यह सामने आपको मैं suiv में रोड है left side का मकान है यह 148 square 8 का G plus 2 मकान है वन येर ओल कंस्ट्रक्शन है यह और इसमें 5 portions है ground floor में बड़ा portion है 3 BHK first and second floor पे 2 BHK के 2 portion है इसमें और rental income के लिए भी काफी अच्छा है मकान और अगर joint family है उनके लिए भी काफी अच्छा है और इसकी value 1 करोड 40 lakh रुपीज है slightly negashable रहेगा और जो भी मकान देखना चाह रहे हैं तो मुझे call करे तो मैं कीस इसके ground floor के available करा दूँगा इसमें first floor पे एक family है rental second floor पे एक family है अब यह बेच दे रहे हैं बलके सब को खाली करा रहे हैं इसमें और में रोट से काफी walkable distance पे है यह बिल्कुल देखिया आप नए construction भी हो रहे हैं और सरदार महल से बिल्कुल दो और लेन पहले left side में आएगा देडन पे लिफ्ट का मकान है जी प्लस टू है इसमें ground 4 पे एक single portion है first and second floor पे आपको दो-दो portions है इसमें rental income के लिए अच्छा है तो complete sale करना चाहरे है और इसको और इसकी value है आपको वन करोड फॉर्टी लाइक रुपिस घर में enter होते की पहले बाइक पार्किंग स्पेस है और यह left side में stairs है यह right side पर यह drawing room है left side में hall का डूर है तो यह drawing room है और पी-ओ-पी fall ceiling भी अच्छा करेवा है just one year old है यह construction प्रामालबल flooring है यह hall है दीखें hall का भी आपको पी-ओ-पी fall ceiling काफी शांदर है काफी बड़ा suspicious hall है एक बड़ी family joint family के लिए काफी अच्छी प्रॉपर्टी है या जो खरीद के रेंट पे भी देना चाहरे है उनके लिए भी वहती अच्छी प्रॉपर्टी है टोटल five portions है इसमें आराम से आपको अच्छा अप्टू 60,000 रेंटल इंकम आएगा इसका है यह ग्राउंड फ्लोर का यह किचेन है यह फर्स राइट सेट पर और यह रूम है किचेन भी पुरा मॉडिलर किचेन बने वाई देखिए पूरे कबर्ट्स है बने वे पूरे कबर्ट्स है यह मकान के ओनर बाहर रहते है यह यह एक रूम है रूम में भी आपको पूरे कबर्ट्स है बने वे सिर्फ एक मेने के लिए रहे सो है इसमें अभी तक ग्राउंड फ्लोर पे और यह कॉमन बातरूम है ग्राउंड फ्लोर का कि यह सिकेंड मास्टा बेडरूम है ग्राउंड फ्लोर का का काफी बड़ा स्पीशियस है क्लर कॉम्बिनेशन भी अच्छा है आपको और इसमें भी कबर्ट्स बने हुए है पूरे कंप्लेट कबर्ट्स बने हुए है और अटाइज बातरूम है इसमें कि यह अटाइज बातरूम है तो यह दोनों भी रूम्स को दो है अटाइज बातरूम यह आने के पाद सेट बैक में इसका एक यह अटाइज बातरूम है और यह राइट शेट के रूम का इधर एक अटाइज बातरूम है तो दोनों रूम के लिए भी दो अटाइज बातरूम है अटाइज बातरूम है टोटल ग्राउन फ्लोर का 3BH के पोर्शन है और फर्स्ट और सिकेंड फ्लोर पे 2BH के दो दो पोर्शन है सपरेट जो अलड़ी उसमें रेंटल्स है अब आपको फ्रस्ट फ्लोर के दो पोर्शन बताऊंगा फ्रस्ट फ्लोर पे दो पोर्शन है जिसमें से एक पोर्शन बताऊंगा एक में अलड़ी रेंटल्स है यह उपर आता ही सामने के पोर्शन में अलड़ी रेंटल्स है किरायदार है ये वाले पोर्शन में ये पोर्शन में ये बाद़ुक में आपको एक पोर्शन है यहांपे यह इसका डूर है सामने का यह अभी खाली है इसमें भी लोग थे अभी बेच रहें मुलके यह भी खाली करा रही है अब टोटल टूब एच के के फ़र्स्ट एंड सिकेंड फॉर में दो पोशन है ग्रॉंड फॉर में बड़ा पोशन है तो आराम से आपको 60,000 रेंट आएगा इसमें यह 148 स्कुर्याट पर रेइस्टर्ड हाउस है किलियर टैटल है रेइस्टर्ड करावा है असेस्मेंट करावा है और यह एक पोशन का खिचन है फ़र्स्ट फ्लोर के विल्कुल के लिए टैटैट प्रॉपर्टी है रेंटल के लिए भी अच्छी है याने तो एक बड़ी जॉइन फेमली के लिए भी बहुत ही शांदर प्रॉपर्टी है यह तो एक पॉर्शन में का यह एक रूम है वह एक रूम था यह है टुटल दो रूम किचन इसमें अटाइज बात रूम भी है अब से मैं इसी सिकेंड फ्लोर पर जो हम पॉर्शन देखें उसमें रेंटल से और राइट शेट का खाली है तो वह हम अभी देखेंगे यह एक पॉर्शन है देखिए यह भी खाली है और यह बादुक के पॉर्शन में यहां पर किरायदार है तो टोटल दो पॉर्शन है हर फ्लोर में ग्राउन फ्लोर पर एक बड़ा पॉर्शन है यह वेकेंट है भी राइट शेट का पॉर्शन तो काफी शांदार हाउज है जी प्लस टू है यह बिलकुल फुल बाख चनायन गुटे में आता और में रोड से काफे वो वाकेबल डिस्टेंस में है सादानागर से पहले ही आता यह सामने रोड है देखिए और यह से रौड निंग के घरा है बिलकुल आपको कार पारकिंग भी कर ले सकते आप मेरे वीडियो उसको लाइक शेर करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए सी यू आल इन नेक्स वीडियो टेक केर बाई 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 अल्ला हाफीज